हर्याना में उत्तरपश्मी हवाओं ने बढ़ाई ठंडक रात में पांच डिगरी गिरातापमान 29 से चाहेंगे बादल बारिश के साथ ओले गिरने की संभावना ऐसा समाचार अभी अभी डैनिक भासकर से हमको मिला है आएए देखते हैं डिटेल में कैसा रहेगा आने वाला मौसम हरैना में एक बार फिर से मौसम में बदलाव शुरू हो गया है इसके कारण तापमान में उतार चड़ाव देखने को मिल दा है बादल वाही के साथ हलकी बूदावानी देखने को मिली जिससे तापमान में पांच डिगरी की गिरावर दर्ज की गई मौसम बिशेशक्यों को कहना है कि 29 फरवरी से मद्यम शुरेनी का पश्चमी विक शोग वेस्टन डिस्टर्बंस जो है वो सक्रिय होगा जिससे उत्तिर परविती एक शेत्रों पर बरबारी तथा मेदानी राजियों में मौसम करवट ले सकता है हरेना के एंसियार में एक से तीन मार्च के दोरान हलकी बारिश बूंदा बांदी होने के असार हैं इस दोरान 30 से 40 किलो मीटर स्पीड से हवाएं चलेंगी मौसम मिशे शग्यों का कहना है कि पहाडों में एक कमजोर पक्ष्मी विक्षोब जो है वो सक्रिय है और क्षेत्र में मौसम के बदलाव को ये लाएगा साथ ही हवाओं की दिशा की रफतार से पारे में भी उतार चड़ाव देखने को मिल रहा है इस बदलाव के कारण हर्याना एंसियार दिल्ली में लगतार बादलवाही देखने को मिल रही है मौसम मिशे शग्यों का कहना है कि ऐसे मौसम में लोगों को अधिक साथदानी बर्तने की जरूरत है सभी जिलों में हर्याना के दस डिग्री से नीचे पहुंचा पारा इंतम ताफमान में समन्ने से पांच डिग्री की जिरावर दर्ज की गई है यहां का रात का ताफमान दस डिग्री से गिरकर पांच डिग्री रेकॉर्ड किया गया इसके अलावा गुरुग्राम और पानी पत का 6.4, हिसार का 6.6, मेंदरगड का 6.9 और पंच पूला में 7.1 डिग्री में तम पारा रेकॉर्ड किया गया और भी कोई नई जानकारी हमको मिलेगी तो हम आपके साथ सांजा करेंगे फिलहाल क्योंकि 29 तारीक के आसपास बादल और बारिश आने की संभावना है या उसके बाद तो किसान भाई अपना काम खेतों में कर सकते हैं सब को धिर सारी शुब कामनाए नमस्कार